राइजोबियम लेग्यूम सिम्बायोसिस का मिस जानते हो आप राइजोबियम का लेग्यूम प्लांट के साथ सिम्बायोटिक रिलेशन्सिप रहेगा क्या रहेगा symbiotic relationship रहेगा जिसमें आप जानते हो कि जो rhizobium होता है एक प्रकार का free living gram negative non spirulating aerobic motile rod sept bacteria क्या है rhizobium free living है आप जानते हो rhizobium bacteria है rod sept है aerobic है motile bacteria है then rhizobium manly leguminous जो plant होते हैं उनमे root nodule का formation करता है किसका formation करता है root nodule का formation करता है root nodule formation करके उनमे nitrogen fixation करता है node का formation मतलब इन में एक special टाइप का gene देखने को मिलेगा जिसको आप बोलते है नोड़ जीन नोड़ जीन पिक्स जीन निप जीन वो आपने खल स्टेडी किया है तो यहां पर node gene देखने को मिलेगा जो की है इस लेगियूम राइजोबियम जो लेगियूम सिम्वाइवसिस है इसमे नोडियल फोर्मेशन आप उको देखना है नोडियूर ओर्मेशन देखना है और फिर किस प्रकार से अप्टेक अप्याप एस्सिमिलेशन हैं फिर एक पृंट ए askиваем co춰vatly reef utilization कि नॉट्रिफिकेशं अपने फले देख रहा है कि इस प्रकार से अमोनिय का करना है पॉर्मेशन करने से क्या होगा जितने बी जिंड़ डीके ओर्गनिक मटेरियल हैं नहीं farms प्रोटीन तो झाल होगा डे कंपोजिस्टमांट ओक्टीन皮विशन होग हमोनिया का फोरमेशन तो यहां पर देखने को मिलेंगे इनमें अमोनिया को प्योजियर प्लुक्षक तो आप जानते हो अमोनिया क्या करता है और नाइट्राइट आएन का फोर्मेशन करता है और नाइट्राइट से फिर नाइट्रेट का फोर्मेशन करता है यह चीज़ अपने नाइट्रो सो मोनास नाइट्रो बेक्टर यह वाले चीज़ अपने बेक्टरिया में स्टेडी किया है नाइट्राइट को नाइट्राइट में नाइट्राइट से वापस इसको नाइट्रॉजन में चेंज करना है यह आपके टर्म हैं, एक है Amonif population मतलब मतलब जो भी Amon-Amineum acid से हैं उनका Amonia में Change करना, bacteria के थूज़ करना ha 진ो, में फिर हुए हो गया नाइट्रेट को आप नाइट्रोजन में यह हार्मफूल बेक्टिया रहे हैं रूदर बेनीपीसियल बेक्टिया रहे हैं ऐसा आपको तर्म देखना रहेगा जिसमें आपका चेप्टर फिनिस हो जाएगा तो यहां पर आपको नोडिल फोर्मेशन फोर्टोसिंधेसिस तो आपने इसका स्ट्डि किया है न उस्धृ पोर्टोसिंधेसिस ऐसे आपके सेलंबस में में फोर्टोसिंधेसिस एमने MAYधने वी नहीं आपकी बोर्ड ने है कि ICSE ओंड़ में फोर्टोसिंधेसिस प्लांट फीजियोलोजी तो राइजो भी यह एज प्लांट फीजियोलोजी और फीजियोलोजी और फेजोलोजी एज तो प्लांट फीजियोलोजी तो आपका अच्छा होएं फिर तो और यहां तो सब डीटियल है माताजी यहां तो सब कुछ तो आप तोड़ा सा ऐसा होता ना कि राइजो भी हम क्या है राइजो भी हम इस प्लांट धिंग नाइज ग्राइजव् और या रविव सुराण ग्राइज लेव एंग्राइश वंगर एंग्रां नांट्यं एंगेट ऋंतो करदों प्रम्दों करिज़ें मैं aerobic and motile rod-shaped bacterium rod-shaped bacterium rhizobium are more prominent Hindi rhizosphere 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 of rhizosphere of leguminous plant then start स्टार्ट होगा नौड्यूल जी हरे कृष्णा तो यहां पर आप जानते हो ऐसे नेचर में सभी प्लांट सोईल में ग्रोथ करते हैं सभी में रूट हेर का फोर्मेशन होता है लेकिन ऐसा क्या है कि आपके जो प्लांड लेग्यूमिनस प्लांट लेखिया यह ने में रूट नोडियूल वंद रही है आपके तो दिक्कत है ना कि रूट सभी में वंदूरा है सभी में ब्यक्तिरिया एंटर करना चीए बैक्तिरिया भी सोईल में ही है अब सोईल से भाग नहीं रहे हैं लेकिन यहां पर भी कुछ इस बैक्टिरिया जो आपके लेगंम में इंटर करते हैं और किसी प्लांट में नहीं करते हैं जाँ इसा सभी में हो जाता ना तो इतना आपको बाहर से बाता यहां से ही हो जाती तो यहां पर क्या के आपने यह के प्लांट का इन साइड वाला स्क्छर है नि नीन несंस ब्राइब रहेंगे और उसी वह बैक्तिरीया अधी प्रेजेंट रहेंगे और हार्मफूल बैक्तिरिया भी प्रजेंट रहेंगे अब क्या हुआ जैसे इस यह वाला कंडिस आपने बताया के इन लेगविनस प्लांट में क्या होगा जो भी बेक्टीरिया है राइजो बीम बेक्टीरिया वो रूट येर के आसपास कलेक्ट हो जाएंगे क्या हो जाएंगे रूट येर के आसपास कलेक्ट हो जाएंगे उसको कवर्ड कर लेंगे अग कवर्ड करके कहां पर क्या होगा ज के सबस्टेंज का सिक्रेशन किया जाता है वह उनको बोला जाता की मोटेक्टिक सबस्टेंज्स वह क्या करते हैं या आप सकते हो को लेगिंग सोटा ना लेगिम होती है वह एमीनो ऐसेड शुगर और एके सेड शुगुराइफेट लिसर्ट करती है और वह सबस्टेंस कि होते हैं तो क्या ना की सक्षिप हो एकर्टिरिया यहां ॵह लोग्यां पर surrounding कर लेंगे इनको अन्हरों कर लेंगे सी क्या अगा जो बैक्टिरिया होगा ना वो उसको रूट को जो हारता इसको क्या कर लेंगे इस स्केर बना लेंगे तो रूट यह से लग रहे हैं कि एक इंफेक्शन ठ्रेड बन गया है और इंफेक्शन यह रूट एक ठ्रेड याइक इस्ट्रेक्चर बना करकि आपका इनर परी साइकल वाला पार्ट वहां जाकर कि यह क्या करेंगे दिविजिन करेंगे सेल का नंबर बढ़ाएंगे और वहां साइकल सेल की लीड जो ना उनमें ग्रोथ होगा जिससे रूट नोडिल का फॉर्मेशन होगा और इस रूट नोडिल में राइजयोबीं वैक्तियरिया प्रजेंट रहे गा और राइजयोबी llevेस्ट मिलेक्ति है 예 तिस इस नेसेसरी दूरी नीट्रोजन फिक्सेशन नीट्रोजन फिक्सेशन बाइभ बैट्रियल bacterial symbiosis only bacterial symbiosis only nodule formation nodule formation involves involve nodule formation involve a sequence a sequence of multiple multiple interaction multiple interaction multiple interaction between rhizobium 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 and nodule formation are summarized as follows कौन कौन सा समरी है उसके बारे में पन देखतर nodule formation कैसे होता है तो डाइग्राम के अकोडिंग यहां रहेगा तो इस्टेज फस्ट रहेगा तो उसमें क्या हुआ राइजो बियाम राइजो बियाम कॉन्टेक्ट राइजो बियाम कॉन्टेक्ट है ससेप्टेबल सिसेप्टेबल प्रैयजो बियाम कॉन्टेक्ट कोडिक्ट यह राई यह राइजो बियाम इस में राइजो बियाम भी दे रखा राइजो बिया सकती हो राइजो बियाम एपा multiply and colonize multiply and colonize the surrounding the surrounding of roots surrounding of roots and get attached and get attached and get attached to get attached to epidermal to epidermal and root hair cells and root hair cells this attraction is is chemotactic this attraction is chemotactic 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 root of legumes the legumes release amino acid amino acid sugar organic acid and flavonoids and flavonoids and flavonoids flavonoids and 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 सिक्रेशन होगा रिलीज करेंगे तो उसके वज़े से बैक्ट्रिया उनके पास अट्रेक्ट हो जाएंगे इस्टेज सेकेंड यहां पर बैक्टीरिया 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 इन वेड दी बैक्टीरिया इन वेड़ रूट हेर मेंस यहां पर इन्फेक्शन होगा पतल रूट के इंसाइड एंट्री किया जाएगा बैक्टीरिया के थुरू सक्सेश सक्सेश्वल इन्फेक्शन अप्रूट हेर सक्सेश्वल इन्फेक्शन अप्सेश्वल इन्फेक्शन अप्रूट हेर रूट हेर कोज एट टू कर्ल एट टू कर्ल कर्ली कर्ली आप curling of root here is is induced by induced by specific complex specific complex polysaccharides specific complex polysaccharides found found on the surface found on the surface of rhizovia or rhizovia recognized recognized by recognized by lectins recognized by lectins stag stag thal rae ga in a hand infection thread thread hand infection thread is produced is produced carrying the carrying the bacteria carrying the bacteria into the inner cortex inner cortex of the of the root then bacteria then bacteria are released then bacteria are released from the thread from the thread from the thread into the cells into the cells the bacteria get the bacteria get modified modified into rod-shaped rod-shaped bacteroids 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 and cos and cos and cos and cos inner cortical inner cortical and and pericycle cells and pericycle to divide to divide for de-differentiation for de-differentiation for de-differentiation for de-differentiation of cortical and pericycle and pericycle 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 cell pericycle plant growth regulators oxine oxine cytokine oxine and cytokine and cytokine are required are required for the oxine is provided oxine oxine is provided oxine by provided by host route host route host route while cytokine by bacteria cytokine by bacteria cytokine by bacteria तो यहाँ पर growth division and growth cortical cell and pericycle and pericycle then stage then stage fourth यहाँ पर क्या होगा the mature nodule the mature nodule the mature nodule is formed mature nodule is formed and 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 stabilize stabilize a direct direct vascular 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 connection vascular connection with the host with the host with the host for exchange of nutrient and the vascular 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 कि तो यहाँ पर मेचेव नौुवी इस फॉर्म हो जाएगए र mir का फॉर्म हो जाएगा एंड इसे डारेक्ट कशनर चारा एकम शॉलम फ्ल crisis, घूह जाय लर्फ स्का डारेक्ट तो यह व्याइए व्यास से फरण से इंज कटेरिया है उसको भी अपना काम मिलता रहेगा और ब McMillan को क्या करता रहेगा और को प्लानट को प्र dispatch करता रहेगा कि इसे को किसी फौह में तो चेंज किया जाए तो यहां पर क्या होगा एट एट फिजियो लोजिकल एट फिजियो लोजिकल पी-एच एट फिजियो लोजिकल पी-एच दे अमोनिया एक्या पीश प्रापर एट ए 50 ये वर इंवाइच व जाएच शिजिकल ओने पी ऋ एससे च्वंच आedel से लेट वगड लोजिकल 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 पीए ट वगनेकल लोजिकल लिसिकल वगेशं पीषल ammonium ion while most of the plants most of the plant can assimilate, can assimilate, nitrate, nitrate, as well as ammonium ions, ammonium ions, ammonium ions, ammonium ions are, ammonium ions are quiet, toxic, to plant, toxic to plant, and hence, and hence, cannot, cannot accumulate, cannot accumulate, in them, cannot accumulate in them, फिर क्या होता है, जो ammonia को फले use किया जाता है, फिर इसको amino acid में use किया जाता है, है, इससे हो थoftुर में जाता है, है जाता है, जाता है, है जाता है, है फिर शचल, का है 않아 है, जाता है तुर फ। यदर को इसे है, थ। झाता हैаш यब को शिर सांथा है, hardb अमिन असेट इन प्लांट इस वे नथ वेल एफ तो यह थो में वे इन वेच्चि वेच्ट वेल्ड वेंटू टेट, फिलेस, तो यहाँ प्रस्ट पोएंट है, रिड़क्टिव, रिड़क्टिव, एमिनेशन, रिड़क्टिव, एमिनेशन, तो यहाँ पर, जो एमिनेशन है, अमोनिया का, यहाँ क्या होगा, रिड़क्टिव, एमिनेशन होगा, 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 एमिनेश alpha-keto-gluteric acid gluteric acid to form an amino acid amino acid glutamic acid this process is known as reductive emination alpha-keto-gluteric acid plus NH4 plus NADPH gluteamate dehydrogenase gluteamate dehydrogenase enzyme gluteamate gluteamate gluteeamate gluteamate gluteamate sponsor बनेगा प्लस है एक टुओ प्लस एनडीपी प्लस एनडीपी का फुल फॉर्म है निकोटेन एमाइड एडेने डाइ नुकलियोटाइड पोस्पेट यह समय जो भी फुल फॉर्म है नहीं का यह आपको चेप्टर नंबर आपको देखने को मिल जाएगी फॉर्टेन या थर्टेन दोनों में आपको देखने को मिल जाएगी वहाँ एनडीपी एच्टू एनडीएच्टू एफडीएच्टू एफएमेन एच्टू एससे सब वहाँ देखने को आपको मिलेगा ट्रांस रांस ऐमीनेशन लए को ड्रांस एमीनेशन यहां पर अमोनिया डोनर और एक रहेगा आमीनो डोनर रेसेप्टर यह एक दूसरे को पर ट्रांसपर होगा कैसे होगा ट्रांसपर अप ट्रांसपर अप एमीनो ग्रोप और अच्चचछ केड़ा, क्यो बार आम प्यAR डेसेट करहा कर का द्रांसपर कर रेसे था कर दो की टोप ट्रांसपर Keto group of a keto-acid Keto-Acid is Trans-Emination this is process of formation of other amino acids mainly form mainly from glutamic acid and catalyzed by transaminate enzyme this protein is related to protein Meno donor plus R2 C1O C2O minus or amino receptor R2 C1O C2O minus this is the same ग्लूटेमिक एसेड रियक्ट होता है और फोर्म करेगा एसपार्टिक एसेड एसपार्टिक एसेड प्लस एलफा कीटो ग्लूटेरिक एसेड ग्लूटेमिक एसेड प्लस पाइरोविक एसेड दोनों रियक्ट करेंगे यह दोनों रियक्ट करके एलएनिन प्लस एलफा कीटो ग्लूटरिक एसेड बनाएंगे एलफा कीटो ग्लूटरिक एसेड का फोर्मेशन करेंगे एसी मिलेटेड नाइट्रोजन तो यहां क्या होगा इन् यहां एस्दोरzięk खूंडड़न्ट्ट्ट्ट्ई स्ब्स्क्रेश्ट खाइटेश्न transportation of assimilated nitrogen through gylem. gylem occurs mainly in form of hemide glutamine glutamine and asparginine asparginine especially in a leguminous plant. leguminous plants hemides are hemides are more stable more than amino acids and possess high nitrogen. high nitrogen to carbon, high nitrogen to carbon ratio, 2 nitrogen to carbon, carbon and glutamine, glutamine while glutamic acid, glutamic acid, glutamic acid, and glutamic acid. It possesses one nitrogen to 5 carbon. 1-Nitrogen 2-5-Carbon Formation of Formation of Amides Form Form Amino Acids by By the Is called Is called Catalytic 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 कर रहके हैं Ammonification वाला पॉइंट आपको क्लियर करवा रहका है Nitrification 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 is chemin 좋ए हएके, נपर हके, נपर हके, हरभ360 mol Ö Ö Ö Ö Ö Ö Ö एक्केस्टे नित्रोजन सिर्फ्टेज ऌते है नित्रोजन सिर्फान इस नित्रोजन these compound, these compounds also have, also have a particularly, particularly high nitrogen, high nitrogen to carbon ratio.